हाँ। नमस्कार। sachin tendulkar जब मैदान पर होते थे तब उन्होंने कई दफे अपने आलोचकों को अपने बल्ले से जवाब दिया, लेकिन अब जब वो मैदान के बाहर हैं तब वो खुद एक आलोचक बन गए हैं। हाल ही में उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी की अफगानिस्तान टीम के खिलाफ खेली गई पारी की खूब आलोचना की, जिसके बाद सचिन के फैंस और धोनी के फैंस आपस में भिड़ गए और सचिन को कई तरह से उन पर हमले किए गए। लेकिन sachin tendulkar को धोनी ने वेस्टइंडीज के खिलाफ वर्ल्ड कप में खेले गए मैच में इस मुकाबले में गलत साबित कर दिया है। धोनी ने बता दिया है कि अभी उनके भीतर का cricket जिंदा है और शेर कभी बूढ़ा नहीं होता। धोनी ने भले ही सुस्त पारी खेली, लेकिन आखिर में उन्होंने पारी को रफ्तार दी, स्पीड दी और नतीजा ये रहा कि उन्होंने हाफ सेंचुरी भी मारी। ये भी एक बहुत बड़ी बात है। इस हाफ सेंचुरी का योगदान रहा कि भारत एक सम्मानजनक स्कोर तक पहुंच पाया और दो सौ अड़सठ रन के स्कोर तक भारत पहुंच पाया है। लेकिन क्या ये आलोचना आज sachin tendulkar को खल रही है? मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी अभिषेक। क्या अभिषेक, आज सचिन को मलाल होगा अपनी आलोचना पर?
हाँ देखिए, बिल्कुल मलाल तो नहीं कह सकते क्योंकि सचिन भी अ, अपने ज़माने के बड़े महान क्रिकेटर हैं, भगवान कहे जाते हैं और काफ़ी समय भारतीय cricket के लिए खेले हैं। लेकिन सचिन ने जिस पारी के लिए धोनी की आलोचना की थी अ, वो दो लिहाज से देखी जा सकती है। धीमी तो थी थी अट्ठाईस रन बनाए थे बावन गेंदों पर अफगानिस्तान के खिलाफ महेंद्र सिंह धोनी ने। लेकिन एक तरफ ये भी देखना होगा क्योंकि अफगानिस्तान के पास दुनिया के महान स्पिनर्स हैं और पिच में घुमाव था, पिच में स्पिन था, स्पिन को मदद थी। मोहम्मद नबी, राशिद खान दुनिया के टॉप मोस्ट स्पिनर्स में से आते हैं, मुजीब जो ओपन करते हैं उनके लिए स्पिन के लिए। तो तीनों ही गेंदबाजों के सामने रन बनाना इतना उतना आसान नहीं था। पिच में घुमाव भी था, पिच स्पिनर को मदद कर रही थी उस समय, तो थोड़ी धीमी विकेट गिर चुके थे। खासतौर पर अगर बोलें तो भारत के ऊपरी क्रम जो था वो आउट हो चुका था। ऐसे समय पर धोनी का kedarjadhav के साथ जो वो पार्टनरशिप थी थोड़ी धीमी थी कह सकते हैं।
हम्म।
सचिन को लग रहा होगा कि शायद और थोड़ा तेज हो सकता था, लेकिन आ, क्योंकि टीम को आ, मैच को आगे ले जाना था, स्कोर को एक सम्मानजनक स्कोर तक पहुंचाना था, तो धोनी सीनियर खिलाड़ी होने के नाते आ, उस समय थोड़ा सा टिक कर खेल रहे थे। kedarjadhav थोड़ा सा जरूर रन बना रहे थे, लेकिन धोनी ने जरूर थोड़ी सी स्लो पारी खेली थी।
हाँ, या फिर मैं ये कहूँ कि sachin tendulkar शायद धोनी को पुश करने की कोशिश कर रहे थे, जो जैसा आप कह रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन इसके अलावा आज भी हमने देखा वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जब महेंद्र सिंह धोनी मैदान में थे, उनचासवें ओवर में उन्होंने अपने अपने बल्ले को रफ्तार दी है। देखा हमने उनचासवें ओवर में उन्होंने स्कोर करना ठीक ठाक शुरू किया, स्ट्राइक रेट उनका अच्छा हुआ और उन्होंने चौके छक्के भी लगाए।
देखिए धोनी बिल्कुल जाहिर सही बात है अनुपम, धोनी ऐसे बल्लेबाज नहीं है कि जो पहली गेंद से आके शॉट खेलने शुरू कर देते हैं। धोनी पहले गेंद लेते हैं, समय लेते हैं, टिकते हैं, अपनी नजरें जमाते हैं क्रीज पर, उसके बाद में शॉट खेलने शुरू करते हैं। सभी जानते हैं अच्छे फिनिशर हैं धोनी। मैच को आखिर तक ले जाना उनको अच्छा लगता है, लास्ट ओवर तक। तो धोनी के अंदर ये काबिलियत है कि वो अगर शुरू में 10, 15 या 20 गेंदें फालतू खेल लेंगे स्कोर के मुकाबले, तो फिर वो बाद में जाकर उसको मैच करने की उनके अंदर काबिलियत है, कुव्वत है धोनी के अंदर, तो वो काबिलियत उनके अंदर है।
हम्म।
लेकिन अफगानिस्तान के खिलाफ क्योंकि सचिन को ऐसा लगा होगा कि कमज़ोर टीम है, थोड़ा सा स्कोर और होना चाहिए था, धोनी को थोड़ा तेज खेलना चाहिए था, लेकिन परिस्थिति क्या थी उसके अनुकूल धोनी ने वो बल्लेबाजी की।
हम्म। बेशक आप सचिन को फेवर करें, लेकिन मैं धोनी को फेवर करूंगा यहाँ कि धोनी ने सचिन को गलत साबित किया है और धोनी ने बताया है, और सिर्फ सचिन को ही नहीं बल्कि उन तमाम प्लेयर्स को, क्रिकेटर्स को और अपने आलोचकों को कि अभी वो और अच्छा खेल सकते हैं, बस मौका उन्हें मिलना चाहिए या ऐसे मौके होने चाहिए तब।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, मैं एक बात और कहना चाहूँगा, क्योंकि सचिन अब मैदान पर नहीं है, धोनी मैदान पर है। मैदान की परिस्थिति क्या होती है बाहर बैठकर इंसान उसका आकलन नहीं कर सकता सही तरह से, क्योंकि पिच किस तरह की खेल रही है, गेंदबाजों को कितनी मदद मिल रही है, बॉल बल्ले पर आ रही है कि नहीं आ रही है सही तरह से, ये बल्लेबाज को पता होता है जो ग्राउंड पर खेल रहा होता है। बाहर से बैठकर तो कोई भी अंदाज़ा लगा सकता है कि उसने इतने रन क्यों नहीं बनाए, इस गेंद पर चौका क्यों नहीं लगा, इस पर छक्का क्यों नहीं लगा।
हम्म, बेशक।
तो इस लिहाज से कह सकते हैं क्योंकि जो वो पारी थी वो दुनिया के तीन बेहतरीन स्पिनर्स के खिलाफ थी, तो आप इसको नहीं भूल सकते।
हम्म। हम ये भी नहीं भूल सकते कि एक वो भी दौर था जब महेंद्र सिंह धोनी बेस्ट फिनिशर के तौर पर जाने जाते थे। उनके आते ही मैदान पर उतरते ही जो विरोधी टीम होती थी उसके वो खौफ में आ जाती थी। उसे पता होता था कि जब तक धोनी है तब तक उनकी हार तय है। तो हम ऐसे ही धोनी को देखना चाहते हैं, फैंस ऐसे ही ऐसे ही धोनी को देखना चाहते हैं और शायद sachin tendulkar भी ऐसे ही धोनी को देखना चाहते थे, इसलिए उन्होंने आलोचना की होगी। फिलहाल cricket से जुड़ी हर अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।